मित्रों बात करेंगे आज गोमेद रतन के उपर मैं हूँ आपका मित्र डॉक्टर नारायन आचारिय चंडिगर से मित्रों मैं बात करूँगा जोतिस रतन के उपर बात करूँगा रतनों के संसार में क्या खास बात है गोमेद की गोमेद रतन दोस्तों क्या रिजल्ट देता है क्या लाब देता है और सबसे पहले कहूंगा जिनके साथ ठगी बार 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 होती है चोरी बार बार होती है चिटिंग बार बार होती है अगर आपके साथ भी बार बार दोखा होता है बार बार चीटिंग होती है बार बार लोग नुकसान पुंचाते हैं आपके पिछे चुगली करते हैं आपने इतनी इज़त दी और वही आदमी आपके पिछे सारी जड़े काट देता है आपने एक बच्चे की हेल्प की आपने कुणली में आठ में घर में बैठे हो बार में घर में बैठे हो राहु जहां पर भी बैठेंगे शरारत तो करेंगी करेंगे छटे और ग्यार्में के राहु को छोड़ करके बाकी पूरी कुणली के अंदर राहु देव डिस्ट्रब करने वाले रहते हैं पार्टनर्शिप को डिस्टरब अगर आपने पार्टनर्शिप में बार बार प्रोब्लम फील करते हैं बार बार आपको परिशानी आती तो मान के चलिए राहुदेव प्राइव कि एक basically planner, बहुत ज्यादा planning करना किसी चीश के बारे में सोचना, इतना सोचना कि वो चीज की गहाई तक चले जाना जैसे राहु देव ने क्या planning की अमरित पीते समय उन्होंने देवताओं का रूप बना करके देवताओं की लाइन में बैठ गे और विश्नु जी के हाथ से अमरित पी लिया ये वोही राहु देव की बात कर रहे हैं जिन्होंने पहले दिन से planning किये cheating की राहु देव जिसकी कुंडले में अच्छे हो उसका कोई कुछ बिगाड़ेगा नहीं और जिसकी कुंडले में राहु खराब हो उसको कोई बचा नहीं सकता राहु देव तो ठीक करने के लिए दोस्तों गोमे जिरत्न पहना जाता है राहु देव जैसे कि आप ने का एक्जाम में मुझे सब कुछ आता है और अचानक लास्ट मोमेंट में सब कुछ फिनिश हो गया आप exam देखकर के question paper देखकर के खुश हो जाते हैं कि मुझे सब कुछ आता है और जैसे लिखने लगते हैं brain आपका एकदम से जैसे कोई एकदम किसी ने अंदर से बाहर निकाल दिया हो इसका मतलब राहू देव आपकी कुंडली में डिस्ट्रोब है राहू देव के खराब होने के बहुत सारे लक्षन है आपको नाक में उंगली ज़्यादा डालते हैं दांत की रोग की पीड़ा ज़्यादा रहती है मुझे बार बार स्मेल ज़्यादा आती है बोडी में पसीने की स्मेल ज़्यादा आती है मान के चलिए आपकी कूढ़ी में राहु देव डिस्ट्रव है घर बहुत गंदा रखते हैं आफिस बहुत गंदा रखते हैं चाहते हुए भी सफाई नहीं कर पाते किचन में बहुत ज़्यादा स्मेल रहती हो और अगर आपके खाने में टेस्ट ना आता हो तो मानके चलिए राहु देव डिस्ट्रब कर रही है राहु देव बहुत जगह रोल प्ले करते हैं दोस्तों लास्ट मोमेंट में आप रेड जंप कर जाते हैं अगर रेड बत्ती का आपने अगर उसको आपने डिफोल्ट कर दिया तो मानके चलिए ये भी आपको रहु देव का दोश्ट है अनपेशन्स बिलकुल छोड़ छोटी बात पर अनपेशन्स हो जाना भी राहु देव का आपका कारण है दोस्तों रहु देव कुंडली में जिसके अच्छे हो जाएंगे वो बहुत अच्छे planner होते हैं, उनकी planning बहुत अच्छी होती हैं, वो बहुत अच्छे architect हो सकते हैं, देश की planning करते हैं, वो एक IS officer भी हो सकते हैं, क्योंकि राहु देव जिसके अच्छे होंगे, वो दिमाग से बहुत talented, बहुत शातिर और बहुत perfectly काम करने वाला होता है, एक जो gravity है दोस्तो, 4.65 से लेकर के 4.71 के बीच में होनी चीए, सबसे best जो इसकी gravity है, इसके लावा hardness भी है, reflective index भी होता है, इसमें stone में कितनी ज्यादा reflective, सबसे अच्छा कहां का माना जाएगा, ये देखें दोस्तों, ये गोमेद रतन है, ये सबसे best quality का गोमेद, एक दम transparent पीस से देखें द्यान से आप, ठीक है, जूम करके दिखा रहे हैं, आपको बिल्कुल एकदम perfect piece है, एकदम perfect जिस ये है, श्रीलंका का सबसे top का, सिलोन का, श्रीलंका का जो गोमेद है, वो number one पे है दोस्तों, इसके अलावा जारखंड में भी निकलता है, हिंदूस्तान में भी बहुत सारी जगहां पर है, उडिशा का भी गोमेद आता है, और भी बड़ी सारी जगहां का आता है, लेकिन सबसे बढ़िया जो हार्डनेस है, सबसे बढ़िया जो reflective index है, सबसे ज़्यादा जो transparency है, सबसे ज़्यादा जिसकी जिसमें लस्टर सबसे अच्छा है, वो आपक श्रिलंका का गोमेद है दोस्तों, दूसरे भी गोमेद गोमेद में भी श्रिलंका में भी कही प्रकार के आता है, जिसमें छोटे छोटे बूंदे होंगी, छोटे छोटे चोटे कन बने होंगे, वो भी गोमेद है, एक बंद गोमेद आता है, बिल्कुल बंद होगा, एक ब सकते हैं तो बेस्ट मेट पैनियागा नहीं तो जो तो भूोल हमेशा राइट एंड के अंदर या लेफट हैं मिडल फिंगर में ही पहना जाता है म्द्यमाउंगली में गुमेध रहतां आपने alegre कर दिन साईकाल को 7 बज़े के समय में पहनते हैं तो सर्वस रेस्ट माना जाता है और साथ बज़ कर 4 मिनट पर पहने तो यह कहना ही क्या है 7 नंबर के तो चार नंबर राहुदेव तो साथ बज़ कर चार मिनट पर यदि गुमेद रतनद शुद्ध करके राहुदेव के बीज मंत्रों का पाठ करके ओम राम रहुए नमें ओम राम रहुए नमें मंत्र का जब करते हुए यदिया पहनते हैं चांदी की धातू में या पंच धातू में पहनते हैं दोस्तों तो इसका रिजल्ट ही कुछ और होता है पंच धातु में पहनना ज़्यादा शुब फल्दाई हो सकता है बुद्वार के दिन साइकाल को साथ मत कर चार मिनेट शुद करके पंच अमरे से सनान करा करके पहनिएगा इसका रिजल्ट दोस्तो कुछ और मिलेगा दोस्तो आप अगर मुझसे संपरक करना चाहते हैं मिलना चाहते हैं जो आपकी स्क्रीन पे जो 90116-54 जो नमबर आपको शो हो रहा है आप इस पे फोन करके जो फीज का प्रोसीजर है वो फॉलो करके आप मुझे कॉंटेक्ट कीजिएगा अपॉइटमेंट लेकर के मेरे से बात कर सकते हैं और सबसे पहले अगर आप मुझे चाहते हैं और आगे मैं नहीं जानकर यापको दूँ तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन भी दबा लीजिएगा दोस्तों अपने मित्रों को भी शेर कीजिएगा दोस्तों अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिएगा नमो नाराएंजी आगे दीजिए फिर एक नए एपिसोड के साथ मिलते हैं जल्दी नाराएंजी नमो नाराएंजी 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 नाराएंजी